Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज की इस वीडियो में हम लोग URDU GRAMMAR का टॉपिक TASHBEEH को समझने वाले हैं। अगर आप यूपीटेट के यानी कि अगर आप यूपीटेट का पेपर देने वाले हैं या आप REET देने वाले हैं तो आपने देखा होगा क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर का, इन सभी पेपर में यानी चाहे REET का पेपर हो, चाहे यूपीटेट का पेपर हो, चाहे टीजीटी का पेपर हो, तस्मी सभी में TASHBEEH आता है। TASHBEEH जैसा टॉपिक TASHBEEH है, तलमी है, ISHTEAARAH है, ये सभी में आते हैं, सब कॉमन टॉपिक है। तो सबसे पहले आज हम लोग समझने वाले हैं कि TASHBEEH होता क्या है। ठीक है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले लाइन क्या लिखी है, बिल्कुल इजी ये लाइन है, इससे आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि TASHBEEH का मतलब क्या है। किसी शख्स या किसी चीज़ को, किसी भी शख्स, शख्स क्या यानी कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी पर्सन, किसी शख्स या किसी चीज़ को किसी खास वस्फ में, देखिए वस्फ मतलब क्या होता है, वस्फ मतलब होता है ये जो वस्फ है वो सिफत से बना है, जिसका मतलब होता है खूबी या बढ़ाई। ठीक है, सिफत यानी कि एडजेक्टिव, सिफत से बना है ये वस्फ, जिसका मतलब क्या होता है खूबी या बढ़ाई, यानी कि किसी खास वस्फ में किसी दूसरे शख्स या चीज़ के मानिंद बताया जाए, इस्तिलाह में किसी के मानिंद होने की कैफियत को TASHBEEH कहते हैं। मतलब क्या हुआ, अगर आप अभी भी नहीं समझ पा रहे इस लैंग्वेज को, तो मतलब ये हुआ कि किसी भी चीज़ को या किसी भी शख्स को किसी से किसी दूसरे से आप कंपेयर कर दें, यानी कि आप उसके मानिंद बता दें, कंपैरिजन कर दें। जैसे कि उसका चेहरा बिल्कुल चांद की तरह है, आप क्या कर रहे हैं, आप उसका चेहरा है जो वो चांद की तरह बता रहे हैं, उससे कंपेयर कर रहे हैं, यानी कि आप उसके मानिंद बता रहे हैं। यही क्या है, यही TASHBEEH होता है। क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन आपसे ये नहीं आएगा कि इसका मतलब क्या होता है, ये तो आपको पता होना चाहिए, यानी कि आप बस माइंड में ये रखिए कि TASHBEEH का मतलब होता है कंपैरिजन करना किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ से। अब क्वेश्चन कैसा आएगा, क्वेश्चन ऐसे आते हैं जैसे कि यहाँ पे शेर है, ये शेर मीर तकी मीर का है। शेर देखिए क्या है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, नाजुकी मतलब नाजुक से बना ये वर्ड, नाजुकी नाजुक से, ठीक है। तो नाजुकी उसके लब, लब यानी कि उसके जो होठ होते हैं, लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। ये जो शेर है, इस शेर में, इस शेर में मीर तकी मीर ने महबूब के लब को गुलाब की पंखुड़ी से TASHBEEH दी है। TASHBEEH दी है मतलब कंपेयर करा है कि जो उसके लब हैं वो बिल्कुल गुलाब की पंखुड़ी की तरह नाजुक हैं। ऐसे कहा है कि इनके उसके जो होठ हैं वो बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हैं, नाजुक से हैं, बिल्कुल गुलाब की पंखुड़ी की तरह। तो ये जो इन्होंने क्या करा है यहाँ पे, TASHBEEH दी है। TASHBEEH दी है मतलब उसके मानिंद बता दिया है। तो यही क्या है, यही TASHBEEH होता है। बस आप माइंड में इतना सा ध्यान रखिएगा कि TASHBEEH के आगे आप लिख लीजिएगा कंपैरिजन करना, किसी के मानिंद बताना। अब आपको यहाँ पे इसकी परिभाषा या इसकी डेफिनेशन याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपके माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि इसका मतलब है किसी से कंपैरिजन करना।
और दोनों की खुसूसियत, दोनों की खुसूसियत नाजुकी है। नाजुकी यानी कि जो गुलाब की पंखुड़ी होती है और जो जो लब हैं वो दोनों ही क्या हैं, वो बिल्कुल नाजुक से हैं, नाजुकी सी खुसूसियत है। खुसूसियत क्या है, नाजुकी सी है। तो बस आपसे क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन ऐसे आएगा कि आपको कोई भी शेर दिया जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आपको यही शेर शायद दे दिया जाए, जैसे कि कई पेपर में ये भी शेर आया हुआ होगा कि ये शेर दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि इसमें TASHBEEH है या तलमीह है या क्या है, तो आप उस वक्त लगाएंगे यहाँ पे कि TASHBEEH है ये, यानी कि इस शेर में जो मीर तकी मीर हैं वो लब को गुलाब की पंखुड़ी से TASHBEEH दे रहे हैं, मानिंद बता रहे हैं, इसलिए यहाँ पे TASHBEEH होगा। चार ऑप्शनों में से आपको टिक करना होगा TASHBEEH है। इस तरह से बस आपको ध्यान रखना है कि TASHBEEH होता क्या है। छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को क्लियर करते चलें, जब क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व करेंगे तो आपको बिल्कुल इजी लगेगा सब कुछ। तो बस TASHBEEH का मतलब यही होता है कि किसी शख्स या किसी चीज़ को किसी ख़ास वस्फ में किसी दूसरे शख्स या चीज़ के मानिंद बताया जाता है, उसी को ही TASHBEEH कहते हैं। अब हम लोग ISHTEAARA पढ़ेंगे। TASHBEEH पढ़ ली है, ISHTEAARA पढ़ेंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो TASHBEEH को समझने में तो आप कमेंट करके बताइएगा। अब हम लोग समझेंगे ISHTEAARA क्या होता है। अगर किसी लफ्ज़ के मजाज़ी मायनी मुराद हों और मजाज़ी व हकीकी मायनी में TASHBEEH का ताल्लुक़ हो तो उसे ही ISHTEAARA कहते हैं। देखिए इसको समझिए, इस मतलब क्या है, मतलब ये है अगर किसी लफ्ज़ के मजाज़ी मायनी मुराद हो, मजाज़ी मतलब होता है नकली, यानी कि किसी की रियल मीनिंग नहीं बल्कि नकली मीनिंग मुराद हो और मजाज़ी व हकीकी मीनिंग में TASHBEEH का ताल्लुक़ हो, यानी कि जो उसके रियल मीनिंग है और जो उसकी नकली मीनिंग है उसमें TASHBEEH का ताल्लुक़ हो तो उसे ही ISHTEAARA कहते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे अब जो जैसे दिया है, इनके जो उदाहरण है, एग्जाम्पल है, उसके ज़रिए आप क्लियर इसे कीजिए क्या मतलब है। मतलब देखिए जैसे यहाँ पे क्या लिखा है कि अनीस ने हज़रत अली अकबर के लिए कहा है। अनीस जो हैं उन्होंने हज़रत अली अकबर के लिए कहा है, बुलबुल चहक रहा है रियाज़ रसूल में, बुलबुल चहक रहा है रियाज़ रसूल में। मतलब क्या हुआ, जो हज़रत अली अकबर हैं वो बिल्कुल बुलबुल की तरह चहक रहे हैं रियाज़ रसूल में, यानी कि रसूल की तारीफ़ में, यानी कि हज़रत अली अकबर का कंपेयर उन्होंने TASHBEEH किससे दी है, बुलबुल बुलबुल से दी है कि वो बिल्कुल ही बुलबुल की तरह चहक रहे हैं रियाज़ रसूल में, यानी कि रसूल की तारीफ़ में। ठीक है, यानी कि हज़रत अली अकबर का कंपेयर उन्होंने बुलबुल से करा है कि बिल्कुल वो हज़रत अली अकबर जो हैं वो बिल्कुल ही बुलबुल की तरह चहक रहे हैं रियाज़ रसूल में। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि रसूल की तारीफ़ में। अब जो सेकंड एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है वो अल्लामा इकबाल ने यहाँ पे क्या कहा है, अल्लामा इकबाल जुगनू के लिए कहते हैं कि छोटे से चांद में है जुल्मत भी रोशनी भी। जुगनू के लिए क्या कह रहे हैं कि जो जुगनू है वो बिल्कुल ही छोटे से चांद की तरह है, जिसमें जुल्मत भी है और रोशनी भी है। जुल्मत मतलब होता है अंधेरा और रोशनी यानी कि रोशनी, यानी कि जुगनू का कंपेयर उन्होंने छोटे से चांद से कर दिया है कि जो जुगनू होता है वो बिल्कुल ही छोटे से चांद की तरह होता है, जिसमें अंधेरा भी है और रोशनी भी है, यानी कि जिसमें जुल्मत भी है और रोशनी भी है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि ISHTEAARAH क्या होता है और TASHBIH क्या होता है। अगर अभी भी आपको इसमें क्लियर नहीं हुआ है, यानी कि अगर आपको ये दोनों टॉपिक क्लियर नहीं हुए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कोई भी डाउट हो तो आप लोग ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।